वेलकम बैक दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं क्लास इलेवेंथ भौतिक का set paper 1। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन आप लोग के सामने है, निम्नलिखित में से कौन सी इकाई कौन सी इकाई की विशेषता है? इकाई की विशेषता, तो इकाई सार्वभौमिक रूप से स्वीकार किया जाना चाहिए, या फिर इकाई अपरिवर्तनीय और अच्छी तरह से परिभाषित किया जाना चाहिए, यह उपयुक्त आकार का और आसानी से उपलब्ध होना चाहिए, या फिर उपरोक्त सभी। तो बताइए एक का राइट आंसर क्या होगा, और लास्ट में इसका स्कोर भी बताइएगा कि 35 क्वेश्चंस में से कितना क्वेश्चंस आप लोग का सही और कितना गलत हुआ। तो क्वेश्चन नंबर 1 का सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी, यानी कि उपरोक्त में से सभी। क्वेश्चन नंबर 2 का सही आंसर बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 2 है, गुरुत्वीय स्थिरांक का आयामी सूत्र क्या है? तो चार ऑप्शन में से कोई एक आंसर सही होगा। कमेंट कीजिए इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 2 का राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी। अब यहाँ पर है M L T, M mass को बताता है, एल हो गया आपका लेंथ और टी हो गया आपका टाइम, राइट। तो सी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा M minus one L cube T minus two. अगला क्वेश्चन का सही उत्तर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 3 आप लोग के सामने है, निम्नलिखित में से कौन से जोड़े की विमाएँ समान हैं? विशिष्ट ऊष्मा और गुप्त ऊष्मा, संवेग और आवेग, पृष्ठीय तनाव एवं बल, और जड़त्व आघूर्ण और बलाघूर्ण। तो क्वेश्चन नंबर 3 का सही आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी, यानी कि आवेग और संवेग। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4, निम्नलिखित में से कौन सी समय का मात्रक नहीं है? सेकेंड, पारसेक, वर्ष और प्रकाश वर्ष। कौन सा समय का मात्रक नहीं है? तो 4 का राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी, और, अ, सी भी होना चाहिए क्योंकि प्रकाश वर्ष तो होगा, ठीक है। वर्ष एक्चुअल में समय, हाँ वर्ष हो जाएगा तो पारसेक नहीं होगा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला question, question number 5, question number 5 है कि बल आघूर्ण की एसआई इकाई क्या है? एसआई मात्रक, बल आघूर्ण का एसआई मात्रक क्या है? ऑप्शन देख लेते हैं। Option number A newton per metre, KG metre square per second, KG metre per second, KG square metre square per second. तो बताइएगा 5 का राइट आंसर क्या होने वाला? 5 का राइट आंसर होगा metre, sorry newton per metre.
चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन का, क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर, सेवन नहीं, क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही उत्तर दीजिएगा कि वेग समय ग्राफ का ढलान क्या देता है? विस्थापन, वेग, त्वरण या फिर बल। वेग समय ग्राफ का ढलान क्या देता है? तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि त्वरण देता है। अगला क्वेश्चन नंबर सेवन, एक गेंद को लंबवत रूप से 20 मीटर पर सेकंड के वेग से प्रक्षेपित किया जाता है। पहले दो सेकंड में तय की गई दूरी ज्ञात कीजिए। टाइम दिया हुआ दो सेकेंड, यहाँ पे वेग दिया हुआ है 20 मीटर पर सेकेंड, ग्रेविटी का मान यहाँ पर दिया हुआ है टेन, ठीक है। वैल्यू को पुट कीजिए और इसका राइट आंसर बताइए। सेवन का राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ट्वेंटी मीटर। आप लोग वैल्यू निकाल करके कमेंट कीजिए क्या इसका राइट आंसर ट्वेंटी मीटर है या नहीं है। अगला क्वेश्चन नंबर एट, त्वरण किस प्रकार की भौतिक राशि है? सदिश, अदिश, टेंसर या फिर इनमें से कोई नहीं। सदिश राशि किनको बोलेंगे? जिसका डायरेक्शन और परिणाम दोनों होता है। अदिश राशि जिसका डायरेक्शन मतलब दिशा और परिणाम दोनों नहीं होता है, ठीक है। तो बताइएगा त्वरण किस प्रकार का भौतिक राशि है, सदिश राशि या फिर अदिश राशि? तो इसका राइट आंसर होगा वेक्टर क्वांटिटी, यानी कि सदिश राशि। क्वेश्चन नंबर नाइन का सही उत्तर बताइएगा। किसी, यदि किसी वस्तु का विस्थापन शून्य है तो हम उसकी तय की गई दूरी के बारे में क्या कह सकते हैं? यह ऋणात्मक है, यह शून्य होना चाहिए, यह शून्य नहीं हो सकता है, और यह शून्य हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो नाइन का राइट आंसर होगा कि यह शून्य नहीं हो सकता है, ठीक है। विस्थापन जीरो अगर होगा तो तय की गई दूरी शून्य नहीं हो सकता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन, दो कारें ए और बी सौ किलोमीटर प्रति घंटा और साठ किलोमीटर प्रति घंटा के वेग से आगे बढ़ रही है, ठीक है। यहाँ पर होगा टू कार्स। यदि दोनों कारें एक ही सीधी रेखा में एक ही दिशा में चल रही हो तो कार बी की तुलना में कार ए का आपेक्षिक वेग क्या होगा? चालीस किलोमीटर प्रति घंटा, एक सौ साठ, एक सौ बीस किलोमीटर पर हावर या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइएगा टेन का राइट आंसर क्या होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर टेन का सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि फोर्टी किलोमीटर प्रति घंटा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, विस्थापन के परिवर्तन की दर कहलाती है गति, त्वरण, वेग या फिर इनमें से कोई नहीं। विस्थापन के परिवर्तन की दर क्या कहलाती है? तो विस्थापन के परिवर्तन के दर को वेग कहेंगे।
वेलोसिटी। अगला क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, घूर्णन गति में द्रव्यमान का समतुल्य राशि क्या होता है? जड़त्व आघूर्ण, बल आघूर्ण, कोणीय वेग या फिर कोणीय संवेग। तो ट्वेल्व का राइट आंसर होना चाहिए जड़त्व आघूर्ण, ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन थर्टीन नंबर, एक साथ क्षैतिज रूप से और एक ही साथ सॉरी एक ही स्थान से अलग अलग गति के साथ दो गोलियां चलाई जाती है, कौन सी गोली पहले जमीन में टकराएगी? धीमी गति से फेंकी हुई गोली, तेज गति से फेंकी हुई गोली, दोनों एक साथ पहुंचेंगे या फिर द्रव्यमान पर निर्भर करता है। तो थर्टीन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि द्रव्यमान पर डिपेंड करता है, निर्भर करता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही उत्तर बताइएगा। दो सदिश राशियों वेक्टर राशि जो है के बीच निम्नलिखित में से किस संचालन के कारण हमें जो सदिश राशि मिल मिलेगा, सदिश राशि मिलेगा वह दोनों सदिश राशियों पर लंबवत होगा। योग करने पर घटाव या फिर अदिश गुणनफल या फिर क्रॉस प्रोडक्ट, ठीक है, डॉट प्रोडक्ट या फिर क्रॉस प्रोडक्ट यानी कि सदिश गुणनफल। तो 14 का राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी यानी कि क्रॉस प्रोडक्ट। अगला क्वेश्चन नंबर 15, किसी वस्तु का जड़त्व आघूर्ण किस पर निर्भर नहीं करता है? किस पर निर्भर नहीं करता है? वस्तु का द्रव्यमान, वस्तु के घूर्णन की धुरी या फिर वस्तु के द्रव्यमान का वितरण या वस्तु का कोणीय वेग। तो 15 का सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि वस्तु का कोणीय वेग। क्वेश्चन नंबर 16, प्रक्षेप्य की क्षैतिज सीमा अधिकतम होने के लिए प्रक्षेपण का कोण क्या होता है? 45 डिग्री, 60, 90 या इनमें से कोई नहीं। तो 16 का राइट आंसर होना चाहिए 45 डिग्री, ठीक है। प्रक्षेप्य का सबसे ज़्यादा डिस्टेंस तभी ट्रेवल करेगा जब कोणीय वेग जो होता है पैंतालीस सॉरी कोणीय एंगल 45 डिग्री का होगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 17, प्रक्षेप्य गति के लिए निम्नलिखित में से कौन सा स्थिर रहता है? गतिज ऊर्जा, संवेग, वेग का क्षैतिज घटक या वेग का ऊर्ध्वाधर घटक। तो 17 का सही आंसर हो जाएगा वेग का क्षैतिज घटक, ऑप्शन नंबर सी।
क्वेश्चन नंबर 18 का जवाब दीजिएगा, जब कोई बस अचानक टर्न लेती है तो यात्री बाहर की ओर क्यों फेंका जाते हैं? तो गति की जड़ता के कारण या गति का त्वरण के कारण, गति के वेग के कारण, या बी और सी दोनों। डी नंबर में है बी और सी दोनों। तो 18 का राइट आंसर होगा जड़त्व के कारण, यानी गति के जड़ता के कारण। अगला क्वेश्चन है नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 है, एक समान वेग से चलती हुई खुली कार में बैठा हुआ एक व्यक्ति एक गेंद को हवा में ऊपर की ओर फेंका जाता है या फेंकता है तो गेंद कहाँ गिरेगा? कार के बाहर, कार में व्यक्ति के आगे, या फिर कार में व्यक्ति के पीछे, या गेंद फेंकने वाले व्यक्ति के हाथ में। तो 19 का राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर डी, यानी कि गेंद फेंकने वाले व्यक्ति के हाथ में। ऐसा क्यों? क्योंकि जब हम लोग कार के ऊपर में बैठे हुए कार में ही, जब कार चल रही है, कार वेग में है, तो गेंद भी वेग में ही रहता है, ठीक है, गेंद स्थिर अवस्था में नहीं रहता। और गेंद को फेंकते हैं चलती हुई कार में तो गेंद भी गति करेगा और मनुष्य भी गति करेगा। इस कंडीशन में मनुष्य के हाथ में ही वो गेंद आकर के गिरेगी। अगला question number twenty. Question number twenty है, पाँच न्यूटन का बल एक केजी द्रव्यमान के शरीर पर कार्य करता है तो शरीर का त्वरण निकालना है, ठीक है। कितना होगा त्वरण? पाँच मीटर पर सेकेंड स्क्वायर या फिर पचास मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, जीरो पॉइंट फाइव या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ट्वेंटी का राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पाँच metre per second square. Question number twenty one का आंसर दीजिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा आत्म समायोजन बल है? ऑप्शन देख लेते हैं, स्थैतिक घर्षण, अधिकतम स्थैतिक घर्षण बल, गतिज घर्षण या फिर सर्पी घर्षण। तो 21 का राइट आंसर हो जाएगा स्थैतिक घर्षण, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 22, जब एक सिस्टम पर लगने वाला बल आघूर्ण शून्य हो तो निम्नलिखित में से किस राशि में बदलाव नहीं होना चाहिए? रैखिक वेग, कोणीय वेग, कोणीय विस्थापन या वस्तु पर कार्य करने वाला बल। तो 22 का राइट आंसर होना चाहिए कोणीय वेग, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन 23, क्वेश्चन नंबर 23 है कि तीन सौ द्रव्यमान का एक हथौड़ा 40 मीटर पर सेकंड की गति से चलते हुए एक कील सेट कराता है। कील 0.02 सेकंड में बहुत कम समय में हथौड़े को रोक देती है। तो हथौड़े पर कील के द्वारा लगाया गया बल क्या होगा? 600 न्यूटन, 1200 न्यूटन, 2000 न्यूटन या फिर 2500 न्यूटन। बताइएगा 23 का राइट आंसर क्या होना चाहिए। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि 600 newton. Question number 24, question number 24 है 40 ग्राम मीटर या ग्राम द्रव्यमान की एक गोली को 8 केजी द्रव्यमान की बंदूक से 800 मीटर पर सेकंड के वेग से दागा जाता है, तो बंदूक के पीछे हटने का वेग की गणना कीजिए। तो एक मीटर पर सेकेंड माइनस एक मीटर पर सेकेंड, दो मीटर पर सेकेंड या फिर माइनस चार मीटर पर सेकेंड। तो 24 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि minus four metre per second. Question number twenty five का राइट आंसर दीजिएगा। तीन किलोग्राम द्रव्यमान को पाँच मीटर पर सेकेंड स्क्वायर और चार के जी द्रव्यमान को चार मीटर पर सेकेंड स्क्वायर की गति देने के लिए आवश्यक बल क्या होगा? दोनों मामलों में शून्य बल होगा, दोनों मामलों में समान बल होगा, तीन के जी द्रव्यमान को पाँच मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के लिए अधिक बल होगा या फिर चार के जी द्रव्यमान को चार मीटर पर सेकेंड पर अधिक बल होगा। तो 25 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा question number 26। Question number 26 है, वृत्तीय गति से गुजरने वाले पिंड पर लगने वाला अभिकेंद्रीय बल क्या होता है? एम we square बटे आर, एम वी आर, ठीक है, एम we square are या फिर एम डब्ल्यू स्क्वायर बटे आर. तो इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? 26 का राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर ए यानी कि M V square upon R. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27, दो वस्तुएं ए और बी समान संवेग से गतिमान है, वस्तु बी का द्रव्यमान वस्तु ए का द्रव्यमान से अधिक है, तो दोनों में से किस वस्तु की गतिज ऊर्जा अधिक होगी? वस्तु ए बी दोनों वस्तुओं की गतिज ऊर्जा समान होगी या दिया गया डेटा अधूरा है? 27 का राइट आंसर बताइए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी, दोनों वस्तुओं की गतिज ऊर्जा समान होगी। अगला question twenty number, question number 28, बल विस्थापन ग्राफ के अंतर्गत क्षेत्र निरूपित करता है गति, त्वरण का आवेग या फिर किया गया कार्य। तो 28 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि किया गया कार्य। Question number 29, question number 29 का जवाब दीजिएगा। 50 सेकेंड में 100 किलो या केजी के द्रव्यमान को 50 मीटर की ऊंचाई तक उठाने के लिए आवश्यक औसत शक्ति क्या है? 980 वॉट, 98 वॉट, 100 या फिर इनमें से कोई नहीं। तो 29 का राइट आंसर हो जाएगा 980 वॉट। अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा क्वेश्चन नंबर 30। द्रव्यमान m और लंबाई L वाली छड़ का उपकक्ष के परित जड़त्व आघूर्ण क्या होगा जो इसके लंबाई के लंबवत तथा मध्य बिंदु से गुजरती है? ए नंबर हो गया M L square upon two, M L square upon three, M L square upon twelve या फिर इनमें से कोई नहीं। तो 30 का राइट आंसर होना चाहिए ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एम एल स्क्वायर बटे ट्वेल्व। क्वेश्चन नंबर 31 का जवाब दीजिएगा। 5 न्यूटन बल के कारण एक वस्तु बल की लंबवत दिशा में 10 मीटर चलती है, बल के द्वारा किया गया कार्य बताइए। तो कार्य कितना होगा? 30 जूल, 15 जूल, 20 जूल या फिर 0 जूल, शून्य। तो 31 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि शून्य। अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा क्वेश्चन नंबर 32, किसी वस्तु पर किया गया कार्य किस पर निर्भर नहीं करता है? विस्थापन, आरोपित बल, विस्थापन और बल के बीच का कोण या वस्तु का आरंभिक या प्रारंभिक वेग। तो 32 का राइट आंसर हो जाना चाहिए ऑप्शन नंबर डी, यानी कि वस्तु का प्रारंभिक वेग पर डिपेंड नहीं करता है। क्वेश्चन नंबर 33, किसी वस्तु पर सभी बलों के द्वारा किया गया काम किस परिवर्तन के बराबर होता है? कुल ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा या फिर इनमें से कोई नहीं। 33 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि गतिज ऊर्जा। अगला क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा 34, क्वेश्चन नंबर 34 है, किसी वस्तु का द्रव्यमान केंद्र क्या होता है? हमेशा ज्यामितीय केंद्र में निहित होता है, हमेशा वस्तु के अंदर होता है, हमेशा वस्तु के बाहर होता है या वस्तु के भीतर या बाहर हो सकता है। क्वेश्चन नंबर 34 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि हमेशा वस्तु के अंदर होता है। क्वेश्चन नंबर 35 और आज के लिए लास्ट क्वेश्चन, मूल बिंदु के परित बल एफ बराबर ये वैल्यू दिया हुआ है का बल आघूर्ण ज्ञात कीजिए। यदि बल जिस कण पर लगता है उसकी दिशा सदिश आर बराबर ये है। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। और ये आप लोग के लिए एच डब्ल्यू भी रह जाएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास। Thank you.